तो चलिए बिगिन करते हैं Recruitment Selection & Training का पार्ट टू। तो आज बारी है, हम जानेंगे इंटरव्यू क्या होता है, इंटरव्यू के टाइप्स क्या होते हैं और ट्रेनिंग के बारे में। सबसे पहले इंटरव्यू। हाँ, आपने तो मूवीज में देखा होगा बहुत सारा इंटरव्यू। क्या आपने कभी इंटरव्यू फेस किया है? हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग चीज होती है इंटरव्यू। क्यों? क्योंकि इसमें मौका मिल जाता है इंटरव्यूअर और इंटरव्यूई, मतलब जो इंटरव्यू ले रहा है और जो इंटरव्यू दे रहा है, उनको एक दूसरे से बात करने का, एक दूसरे से फेस टू फेस कम्युनिकेट करने का। तो एक तरह का ये कन्वर्सेशन है, बातचीत है कैंडिडेट के बीच में और एम्प्लॉयर के बीच में। क्योंकि देखिए कई चीज क्या होती है बातचीत से, क्योंकि हो सकता है कोई पेपर में बहुत अच्छे क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है पर वो बातचीत करना उसको नहीं आता है, उसकी पर्सनैलिटी एक अच्छी नहीं है। तो, तो ये सब जानने के लिए पर्सन की फेशियल एक्सप्रेशन, उसका पोस्चर जानना, उसका जेस्चर जानना, उसकी स्पीकिंग स्किल्स जानना, उसकी ओवरऑल पर्सनैलिटी कैसी है, ये सब देखना हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, इंटरव्यू लेना पड़ेगा। हाँ, आप इंटरव्यू ले लेंगे। अब आता है टाइप्स ऑफ इंटरव्यू। कुछ इंटरव्यूज ऐसे होते हैं जो प्लान्ड होते हैं, इसको कहते हैं स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू या पैटर्न्ड इंटरव्यू। ये इंटरव्यू के जो क्वेश्चंस होते हैं ये पहले ही इन एडवांस तैयार होते हैं, इसीलिए इसका नाम है structured interview, pre planned interview है। अब आता है अनस्ट्रक्चर्ड या नॉन डायरेक्टिव इंटरव्यू। ये वो इंटरव्यू होते हैं जिसको किसी भी प्लानिंग के हिसाब से नहीं बनाया गया है। इसका मतलब है इसमें रैंडम क्वेश्चंस आस्क किए जा सकते हैं, समझ गए? इसमें जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो, वो किसी बेसिस पे नहीं है। नेक्स्ट आता है ग्रुप इंटरव्यू। इसमें क्या होता है, इसमें a group of candidates are interviewed at the same time. तो एक नहीं बल्कि कई सारे कैंडिडेट्स को एक साथ एक सिचुएशन दी जाती है, एक, एक सिचुएशन दी जाती है फेस करने के लिए ग्रुप में, समझ गए? इसका नाम है क्या, group interview. Group interview help करता है ग्रुप डिस्कशन करने पे, और कई बार कैंडिडेट्स को इंडिविजुअली अपने तरीके से उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का मौका मिलता है। इसमें जो आउटशाइन कर जाता है वो सेलेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है पैनल और बोर्ड इंटरव्यू। इसमें एक कैंडिडेट होगा, पर कैंडिडेट को सेलेक्ट करने के लिए और इंटरव्यू लेने के लिए एक पैनल बैठा होगा जिसमें तीन पांच, सही सुन रहे हैं, तीन, तीन ऑफिसर्स बैठे होंगे या पांच ऑफिसर्स बैठे होंगे या कभी-कभी उससे ज्यादा, और वो एक कैंडिडेट को खूब सारे क्वेश्चन पे क्वेश्चन दागते जाते हैं, दे दनादन दे दनादन, और कैंडिडेट को क्या करना होता है, उनको फेस करना होता है। तो एक बोर्ड ऑफ सेलेक्टर्स होते हैं जिसमें ऐसा होता है। बहुत ही, हाँ, वैसे आर्मी में ऐसे ही सिलेक्शन होता है। हमारे देश में जो आर्मी का सिलेक्शन होता है लेफ्टिनेंट पोस्ट का, वो ऐसा ही होता है।
नेक्स्ट होता है स्ट्रेस इंटरव्यू। नाम से पता चल रहा है, इसमें जो कैंडिडेट होता है उसको जो क्वेश्चंस दिए जाते हैं, उसको जो सिचुएशंस दी जाती है, वो स्ट्रेस देने वाली होती है, मेंटल और फिजिकल टॉर्चर वाली होती है, ताकि कैंडिडेट क्या हो जाए, फ्रस्ट्रेट हो जाए, इरिटेट हो जाए और अपना रिएक्शन शो करे। और जो कैंडिडेट स्ट्रेस में आ जाएगा, समझ जाएंगे कि इसको आगे रखना नहीं है, नमस्ते करके। आप समझ गए क्या कहना चाहते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशंस क्या करती हैं, स्ट्रेस इंटरव्यू कराती हैं। स्ट्रेस इंटरव्यू में कैंडिडेट को ऑकवर्ड सिचुएशंस में रखते हैं, जानबूझ का उससे उल्टे पुल्टे क्वेश्चन पूछते हैं, उसको परेशान करते हैं और उसका चेहरे का एक्सप्रेशन, उसके बातचीत, उसके उसके गुस्से को मेजर करते हैं, चेक करते हैं, पता चल जाता है। अब आ रही है ट्रेनिंग। तो अभी तक हमने क्या किया था, इंटरव्यू किया। अब इंटरव्यू की बात है ट्रेनिंग। ट्रेनिंग मतलब providing skill required for the job. सोचिए, आप पढ़ लिख लिए हैं, आपको पढ़ाई कर ली, कंप्लीट कर ली, आपको कंपनी ने सेलेक्ट कर लिया और आपको कंपनी ने बना दिया कि हाँ आप हमारे कंपनी के इस प्रोडक्ट के मैनेजर हैं। तो पर आपको उस प्रोडक्ट के बारे में भी तो पता होना चाहिए। सोचो, पार्ले कंपनी ने पार्ले जी बिस्कुट नाम सुना है ना, उसके लिए तुमको क्या बना दिया, मैनेजर बना दिया। पर आपको पता तो होना चाहिए पार्ले जी के बारे में, कंपनी के बारे में पता होना चाहिए, कंपनी के डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पता होना चाहिए, प्राइसेस के बारे में पता होना चाहिए, मार्केट के बारे में पता होना चाहिए। तो आपको चाहिए क्या, ट्रेनिंग। समझ गए? तो ट्रेनिंग क्या करती है? Training is an organised procedure in which person learn knowledge for skill and for definite purpose. मतलब आपको स्किल देता है, आपको नॉलेज देता है एक पर्टिकुलर काम के लिए। कीवर्ड है, क्या देना होता है इसमें, एम्प्लॉय को नॉलेज देना होता है, ठीक है, स्किल देना होता है जो उस काम के लिए चाहिए। तो ट्रेनिंग उस काम की स्किल देता है, ठीक है। तो ट्रेनिंग क्या है, एक ऑर्गेनाइज तरीका है, एक तरीका है, ऑर्गेनाइज प्रोसेस है जिससे इंक्रीज करते हैं एम्प्लॉय का नॉलेज, एम्प्लॉय की स्किल, ठीक है, ताकि वो एक पर्टिकुलर काम को कर पाए। अच्छा, एक तरीका यह भी कह सकते हैं कि एक ऐसा तरीका है जिससे knowledge, skill, aptitude for performing a job मिल जाता है। अच्छा, ट्रेनिंग भी टू वे है। टू वे क्यों है? क्योंकि इसमें एम्प्लॉय अपने एफर्ट, अपनी एफिशिएंसी, अपनी जो लर्निंग है उसका इस्तेमाल करता है। ट्रेनर और ट्रेनी के बीच में बॉन्ड बनता है, रिलेशन बनता है, एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। ये मत सोचिए कि आज ट्रेनिंग लेंगे, आज सीखेंगे, इसके बाद काम खत्म। नहीं नहीं, आप जब तक अब ऑफिस में हैं, आप अब जब तक काम कर रहे हैं, ट्रेनिंग जरूरी है। चलिए, क्यों जरूरी है, क्या इंपॉर्टेंस है ट्रेनिंग का, आओ समझते हैं। सबसे पहले है, ट्रेनिंग लेने के बाद आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। मतलब एक ट्रेंड एम्प्लॉय एक निश्चित टाइम के अंदर अनट्रेंड से ज्यादा काम कर पाता है। नहीं समझा? फिर से समझाते हैं। एक एम्प्लॉय है जो ट्रेंड है, ठीक है, उसका नाम है ए। एक एम्प्लॉय है बी।
दोनों को सेम काम दिया गया है, तो देखेंगे जो ट्रेंड एम्प्लॉय है इसका काम की क्वालिटी भी अच्छी होगी और इसकी क्वांटिटी भी ज्यादा होगी। किससे? इस बी के मुकाबले। समझ गए? तो इसीलिए क्या है, quantity and quality of work trained employee की हमेशा ज्यादा होती है, क्योंकि ट्रेनिंग में उसको वही काम बार बार कराया जाता है, काम के ट्रिक्स एंड टिप्स बताए जाते हैं, स्किल दिया जाता है उसका, इसीलिए। फिर आता है बेटर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्स। सोचिए एक एम्प्लॉय है, उसको मशीन्स चलानी है, उसको रॉ मटेरियल यूज करना है, तो कंपनी के रिसोर्सेज उसको इस्तेमाल करने हैं। वेस्टेज मत करो भाई, मशीन्स खराब मत करो। अनट्रेंड होगा तो मशीन्स खराब कर देगा, रिसोर्सेज बर्बाद कर देगा। तो इसीलिए उसको सिखाया जाता है, उसको नए और बेटर टेक्निक सिखाई जाती है, उनको बताया जाता है कि किस तरीके से रॉ मटेरियल यूज करें, मशीनरी यूज करें, ताकि वो डैमेज ना हो, वेस्ट ना हो, और इवन खुद की भी रक्षा कर सके। और खुद की रक्षा करने के लिए उसको क्या सिखाई जाती है? सेफ्टी। सोचिए कोई मशीन है जिसमें एम्प्लॉइज को कटिंग की मशीन है, गलती से एम्प्लॉइज ने अपनी अंगुली डाल दी तो अब समझ गए ना। तो ट्रेनिंग के दौरान उसको सिखाया जाता है कि कैसे आप सेफ रहेंगे, आपको मशीन यूज करना भी आना चाहिए, आपको अपनी और दूसरे एम्प्लॉइज की सेफ्टी भी पता होनी चाहिए। इसीलिए उनको क्या करते हैं, स्किल और ट्रेनिंग देते हैं, नॉलेज देते हैं। याद रखिएगा, मशीन और इक्विपमेंट्स एक्सीडेंट्स कॉज कर सकते हैं। हाँ भाई, एक बड़ी बड़ी मशीनें लगी होती है कंपनियों में, आपने देखा ही होगा, कपड़े काटने वाली फॉर एग्जांपल मशीन लगी है अगर गारमेंट फैक्ट्री है, कलरिंग वाली मशीन लगी है, है ना, रोलिंग मशीन लगी है, कहीं गलती से आदमी घुस गया रोलिंग मशीन में, तब क्या होगा? हम्म, कच्चा पापड़ पक्का पापड़ बन जाएगा। क्या कहते हैं, आदमी पिचक जाएगा, मर जाएगा भाई। तो ये सब तो ध्यान देना पड़ेगा ना। ये कौन सिखाएगा? ट्रेनिंग के दौरान उसे सिखाया जाएगा how to be safe yourself as well as for others also. Next है लेसर या लेस सुपरविजन। नाम से पता चल रहा है जो एम्प्लॉइज ट्रेंड है उसको अब बार बार सुपरवाइज करना, अर्थात बार बार उसके सर पर आकर खड़ा होना कि ऐसे नहीं करो ऐसे करो, ना ना ना, बार बार समझाना बोलना नहीं है, क्योंकि उसको इसी चीज का स्किल मिला है, नॉलेज मिला है। मतलब अब वो खुद डिसिप्लिन्ड है, खुद ही डिपेंडेंट है, किसी की जरूरत नहीं है उसको, अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी वो जानता है। अरे भाई यही तो सिखाया था ट्रेनिंग में उसको ना, ट्रेनिंग में तो यही दिखा रहे थे उसको। इसीलिए बहुत फायदे हैं ट्रेनिंग कराने के। और क्या फायदा है? Higher morale. सोचिए एक एम्प्लॉय ट्रेनिंग लेके आ रहा है, छह महीना साल भर उसको ट्रेनिंग मिल रही है, अब उसका कॉन्फिडेंस कि अब मैं तो कुछ भी कर सकता हूं, समझ गए, और काम के प्रति सेटिस्फेक्शन बढ़ जाएगा। जो ट्रेंड होगा वो काम बहुत इंटरेस्ट से भी करेगा और उसके अंदर सेंस ऑफ सिक्योरिटी होगी। उसे यह भी मालूम है कि मैं काम अच्छा करूंगा तो आज नहीं कल मेरा प्रमोशन भी होगा। और ये सब फायदे तभी मिलेंगे जब वो ट्रेंड होगा। एक अनट्रेंड एम्प्लॉय हमेशा खुद डरता रहेगा, गलतियां करता रहेगा, उस गलतियों से सीखेगा, कभी चोट खाएगा, कभी मार खाएगा, कभी डांट खाएगा। <laughs> सोचिए अनट्रेंड एम्प्लॉय के साथ कितनी प्रॉब्लम्स हैं। क्यों?
ऐसा होगा कि नहीं होगा? गलतियां करता रहेगा, डांट मार खाता रहेगा, एम्प्लॉयर उसे कुछ ना कुछ डांटेगा, कभी उसकी सैलरी कट कर देगा, पर ट्रेनिंग करने के बाद तो मजे ही मजे हैं। तो इसीलिए मोरल उसका, समझ गए, मोरल अंदर का स्टेट होता है, मेंटल स्टेट होता है जिसमें आप बहुत हाई फील करते हैं। Yes, you feel very high. Next है रिड्यूस्ड टर्नओवर, एम्प्लॉइज छोड़ के नहीं जाएंगे काम। टर्नओवर मतलब क्या होता है? काम छोड़ के चले जाना। और एब्सेंटिज्म मतलब आए दिन छुट्टी, आए दिन काम पे नहीं जा रहे हैं। अरे भाई जब वो खुश होगा तो काम क्यों छोड़ेगा, छुट्टियां क्यों मनाएगा? तो ना तो एब्सेंटिज्म करेगा ना ना तो टर्नओवर करेगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, टाइप्स ऑफ ट्रेनिंग की बात करते हैं। तो ट्रेनिंग मतलब लोगों को स्किल देना, लोगों को नॉलेज देना, मेथड्स, टेक्निक्स बताना। अब आता है ट्रेनिंग के टाइप। सबसे पहला टाइप है ओरिएंटेशन, मतलब शुरुआती ट्रेनिंग। एक नया एम्प्लॉय आपकी कंपनी में आया है, आपके कंपनी के रूल्स क्या है, आपके कंपनी की पॉलिसीज क्या है, नियम और शर्तें क्या हैं, तो किसी नए एम्प्लॉय को यह ट्रेनिंग दी जाती है। Training given to new employee किस बात के लिए? ताकि वो फेमिलराइज हो जाए कंपनी की पॉलिसीज, रूल्स, रेगुलेशंस। इससे क्या होगा, उसका काम में माहौल, औरों के साथ उसका क्या हो जाएगा, एडजस्टमेंट हो जाएगा। कहते हैं ना, उसको परिचय कराएंगे, उसको मिलवाएंगे कि ये देखिए, ये आपका बॉस है, ये आपके सीनियर हैं, आपको इनको रिपोर्ट करना है, और ये आपके जूनियर हैं, अगर आपको चाय चाहिए तो ये वाला बटन दबाइएगा, छोटू आ जाएगा चाय लेकर के आपके लिए। ये क्या कर रहे हैं, उसको फेमिलियराइज करा रहे हैं, सबसे परिचय करा रहे हैं, सोशलाइज करा रहे हैं उसको, ताकि अगले दिन वो काम आए तो उसको पता हो कौन क्या है, उसका सुपीरियर कौन है, सबऑर्डिनेट कौन है, सबसे बातचीत कर पाए। और कैसी ट्रेनिंग होती है? जॉब ट्रेनिंग, मतलब जो पर्टिकुलर काम करवाना है उसकी ट्रेनिंग। अगर उसको एक पर्टिकुलर मशीन चलानी है तो उस मशीन की चलाने की उसको ट्रेनिंग देना, समझ गए, उस पर्टिकुलर ऑपरेशन को करने की ट्रेनिंग देना, ताकि वो उस काम को करने में प्रोफिशिएंट हो जाए, काबिल हो जाए, ताकि वो उस पर्टिकुलर मशीन को या इक्विपमेंट को अच्छे से हैंडल कर पाए। रिफ्रेशर ट्रेनिंग, अब आपके एम्प्लॉइज कई साल से आपके साथ काम कर रहे हैं, पर जमाना बदलता जा रहा है, आप जानते ही हैं, नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं और कंपनी भी अपने आप को अपग्रेड कर रही है, नई मशीन्स मंगवा रही है। सोचिए पहले टाइपराइटर चलता था, सब कट किट कट किट करके टाइप होता था, पर बाद में टाइपराइटर्स हटे और उसके बदले क्या आया, कंप्यूटर्स आए। तो अब एम्प्लॉइज को क्या करना पड़ेगा, रिफ्रेशर ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। क्यों? ताकि वो कंप्यूटर्स यूज करने लायक बन जाए। तो आप ही के एम्प्लॉई हैं, उनको नई टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट, नए टूल्स, नए इक्विपमेंट्स की जानकारी देनी है। भाई नहीं तो यूज नहीं कर पाएंगे ना उसको। जो टाइपराइटर वाला है सीधे कैलकुलेटर कंप्यूटर नहीं यूज कर पाएगा, समझ गया ना। तो रिफ्रेश करने के लिए, एम्प्लॉइज के ऑब्सोलेंस को मिटाने के लिए, ऑब्सोलेंस मतलब होता है आउटडेट होना, पुराना हो जाना, तो उसको मिटाने के लिए, उसकी मेमोरी को रिफ्रेश करने के लिए रिफ्रेशर, नाम से देखो, ताजा कर देना, मेमोरी को ताजा कर देना नई टेक्निक के साथ।
सेफ्टी ट्रेनिंग, एम्प्लॉय को सेफ्टी मेजर्स बताते हैं, क्या सेफ्टी कर सकते हैं, प्रिकॉशन मेजर्स क्या लेंगे, ठीक है, ताकि एक्सीडेंट्स ना हो, काम में नुकसान ना हो। प्रमोशनल ट्रेनिंग उनको देते हैं जिनका हम प्रमोशन करने जा रहे हैं, जिन एम्प्लॉइज को कंपनी ने हायर जॉब्स देने वाले हैं, जिनकी पे, पोजीशन, रैंक, रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ने वाली है, समझ गए? ऐसे लोगों का क्या होता है, प्रमोशन ट्रेनिंग होता है। नेक्स्ट आता है मेथड्स ऑफ ट्रेनिंग। तो ये तो समझ गए ट्रेनिंग में। अब ट्रेनिंग के मेथड्स तो ब्रॉड हेडिंग्स में डिवाइड किया गया है। एक ऐसा मेथड है जिसमें आप काम भी करेंगे, आपको नौकरी पर रख भी लिया गया है और सीखते भी जाएंगे, मतलब अलग से कहीं आपको ट्रेनिंग के लिए भेजा नहीं जाएगा, इसीलिए नाम है ऑन द जॉब ट्रेनिंग, मतलब जॉब पे हो ट्रेनिंग भी ले रहे हो, समझ गए। अब आते हैं ऑन द जॉब ट्रेनिंग को समझते हैं। इसे कई बार बोलते हैं लर्निंग बाय डूइंग, मतलब सीखते जाओ, काम सीखते जाओ, आगे अपने आप बढ़ते जाओगे। इसमें अक्सर एक सुपर सुपीरियर होता है या एक सीनियर होता है जो इस नए एम्प्लॉय को सिखाता रहता है। एक कह सकते हैं एक मास्टर व्यक्ति होता है, एक ट्रेनर व्यक्ति होता है जो ट्रेनी को, ये तरीका ये भी है। अब इसके अंदर क्या टाइप्स आते हैं, ऑन द जॉब में क्या टाइप आता है? सबसे पहला आता है कोचिंग और मेंटरिंग। क्रिकेट में कोच होते हैं, जैसे आपको पता होगा इंडियन का बैटिंग कोच शायद राहुल द्रविड़ है, क्या कहते हैं, तो क्या उनको बैटिंग नहीं आती है क्या विराट कोहली को, रोहित शर्मा को? अरे नहीं भाई, आती है, पर ये कोच पहले खुद खिलाड़ी हुआ करते थे, अब वो इतने ज्यादा समय और एक्सपीरियंस से इतना नॉलेज है उनको कि अब वो नए लोगों को क्या करते हैं। तो इसमें क्या होता है, एक सुपीरियर होता है, वो इंस्ट्रक्ट और गाइड करता है ट्रेनी को, ट्रेनी मतलब इस यंग एम्प्लॉय को, उनको बताता है कि काम में क्या क्या इंस एंड आउट्स हैं, क्या क्या इस काम में अच्छे बुरे पॉइंट्स हैं, क्या फायदे क्या नुकसान है, और वो वर्कर्स के साथ अच्छे रिलेशंस बनाने में मदद करता है। एक होता है अंडर स्टडी। देखो नाम से पता चल रहा है, एक सीनियर अपने सबऑर्डिनेट को क्या करता है, अंडर स्टडी करता है। जैसे एक कॉलेज में प्रोफेसर्स होते हैं, ये बहुत सुपीरियर होते हैं, इनके नीचे लेक्चरार्स या जूनियर ग्रेड के हाँ ऑफिसर्स होते हैं, तो वो लोग उनको अंडर स्टडी करते हैं। तो मैंने कहा कौन रखता है अंडर स्टडी में, एक सीनियर या एक एक्सपीरियंस्ड एम्प्लॉय रखता है। इनके नीचे ये लोग ऑब्जर्वेशन के लिए काम करते हैं, अर्थात सीखते हैं, कॉपी करते हैं अपने सुपीरियर्स को, समझ गए, नाम है अंडर स्टडी। नेक्स्ट आता है असिस्टेंट टू, है ना, अक्सर आपने सुना होगा असिस्टेंट मैनेजर, सुना है? तो मैनेजर सारा काम संभाल सकता है, पर मैनेजर को जो असिस्ट कर रहा है, को हेल्प, जैसे डायरेक्टर, फिल्म डायरेक्टर, अब असिस्टेंट डायरेक्टर, अब समझ गया ना, तो ये असिस्टेंट डायरेक्टर प्रमोट होकर के बाद में डायरेक्टर बन जाएगा। तो अक्सर क्या होते हैं, जो सीनियर एग्जीक्यूटिव्स होते हैं वो उन पे बहुत विश्वास करते हैं, और जो रूटीन नेचर के काम होते हैं, जो बार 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 रिपीटेड नेचर काम होते हैं, वो लोग अपने असिस्टेंट से करा लेते हैं। जहां क्रिटिकल थिंकिंग चाहिए, जहां इमेजिनेशन चाहिए, जहां जहां हायर टास्क चाहिए, वहां मैनेजर खुद करेगा, वहां वो सुपीरियर खुद करेगा। बाकी सब काम रिपीटेड काम किससे करवा लेगा? इन असिस्टेंट से करवा देगा ये सीनियर व्यक्ति। समझ गए? असिस्टेंट। नेक्स्ट है जॉब रोटेशन। एक व्यक्ति को एक पर्टिकुलर जॉब नहीं करना है, बल्कि उसको कई सारे जॉब साइमल्टेनियसली सिखाए जाते हैं। आज वो एक जॉब कर रहा है, कुछ समय बाद उसको क्या करेंगे, उसी ऑर्गेनाइजेशन, कंपनी चेंज नहीं हो रही है, कंपनी में बस काम चेंज हो रहा है। एग्जाम्पल दूं, बैंक का एग्जाम्पल देता हूं आपको। अब आप बैंक में जाएंगे तो बैंक में एक रिसेप्शन काउंटर होगा, फिर एक चेक काउंटर होगा, एक बिल्स एंड ड्राफ्ट का काउंटर होगा, एक लोन का काउंटर होगा, ऐसे कई सारे, एक रिसिप्ट लेने वाला काउंटर होगा, पैसा जमा करने वाला काउंटर होगा। तो इन सब काउंटर्स में अलग अलग एम्प्लॉय होते हैं और इन्हीं एम्प्लॉइज को रोटेशन करते हैं। कभी किसी एम्प्लॉय को कैश काउंटर पर बैठाया जो कैश रिसिप्ट कर रहा है, तो कभी किसी एम्प्लॉय को रिसेप्शन में बैठा दिया। तो इससे आपस में क्या हो जाता है, जॉब रोटेशन, ताकि एक व्यक्ति कई सारे जॉब सीख ले उसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। और अगर किसी के एब्सेंस हो जाने से कोई एम्प्लॉय नहीं आ जा रहा है, फॉर सम रीजन कुछ और घटना घट गई, पर कंपनी का काम या मेरे एग्जांपल में बैंक का काम नहीं रुकेगा। क्यों? क्योंकि दूसरा एम्प्लॉय उसको सीख चुका है। तो इसमें ट्रेनी लर्न्स, ट्रेनी क्या सीखता है? A variety of task and develops a better view of the organisation. कई सारे काम सिखा देते हैं। नेक्स्ट तरीका है कमिटी मेंबरशिप। अब नाम से समझ में आ रहा है, इसमें कंपनी क्या करती है, कमिटी बनाती है, एक बोर्ड बनाती है और इस ट्रेनी को उस बोर्ड का, उस कमिटी का वन ऑफ द मेंबर बना देती है। तो एक व्यक्ति नहीं है, कई सारे व्यक्ति हैं उस कमिटी में, और उसमें जो ट्रेनी है वो भी एक मेंबर है। अब इनमें आपस में बातचीत होती है, इसमें उन लोग प्रॉब्लम शेयर करते हैं, डिस्कशन करते हैं। आजकल तो व्हाट्सएप ग्रुप बना देते हैं, इस ग्रुप में क्या काम करना है उसको वो भेज दिया जाता है, उसकी कोई प्रॉब्लम होता है तो उसमें वो ग्रुप में डाल देता है और लोग उसमें सजेशंस भेजते रहते हैं। आजकल तो जानते ही व्हाट्सएप वाले आप हैं, है कि नहीं है? ये भी तरीका है। तो this group is for training executives, जो मैनेजमेंट के लोग होते हैं ना, जैसे प्राइमरी लेवल पे, मतलब सबऑर्डिनेट लेवल पर, मिडिल लेवल पर, टॉप लेवल पर, उनके ये बहुत काम आता है। एक और ट्रेनिंग है, ये सारी चल रही है ऑन द जॉब ट्रेनिंग। अब इसका नाम है अप्रेंटाइज, हिंदी वर्ड होता है नौसिखिया ट्रेनिंग। अप्रेंटी एक नौसिखिया होता है, एक नौसिखिया मतलब नया सीखने वाला। सोचिए आपके घर में कोई मजदूर प्लम्बर आता है कभी, हाँ जब नल वल रिपेयर कराना होता है, आता होगा जरूर पक्का। या कभी कभी आप गाड़ी बनवाने जाते हैं, अपनी एक्टिवा अपनी मोटरसाइकिल बनवाने जाते हैं, उसकी ब्रेक ब्रेक टूट जाती है, देखा है कोई एक छोटा सा यंग सा लड़का सा होता है जो आपकी गाड़ी की ब्रेक ठीक कर देता है।
कभी गए हैं ऐसा? ये सब लोग कौन है? अप्रेंटी हैं। ये एक मास्टर ट्रेनर के अंदर में काम करते हैं, सीखते रहते हैं। ये कह सकते हैं इनका कोई गुरु होता है, इन चेलों को सिखाता रहता है। समझ गए? तो ये काम कहां आता है अप्रेंटिसशिप? ज्यादातर टेक्निकल कामों में आते हैं या क्राफ्ट वाले कामों में, जैसे जहां पे जरी का काम हो रहा है, जहां साड़ियां बन रही हैं, क्या कहते हैं, जहां बुनकारी हो रही है, तो एक मेन वर्कर होगा जो उसे कहते हैं मेन कारीगर होगा, मास्टर ट्रेनर होगा, उसके नीचे कई सारे लोग काम कर रहे होते हैं। तो इसमें वर्कर्स क्या करते हैं, एक सीनियर एम्प्लॉय के अंडर में काम करते हैं, वो सीनियर को देखते हैं, उनको असिस्ट करते हैं, और जो सीनियर होता है उस अप्रेंटी को ट्रेन करता है, स्किल सिखाता है। जैसे मैंने कहा प्लम्बिंग वाले काम में नल पाइप लगाने वाले, बिजली वाले, हाँ आपके घर में बिजली का बल्ब फिटिंग, तार वार लगाने वाला कहां से आया इनको? कोई स्कूल गए हैं क्या इन लोग जो जो बिजली वाले मिस्त्री है? नहीं नहीं, कोई स्कूल नहीं गए वो लोग, बल्कि वो किसी सीनियर मिस्त्री के अंदर में, बिजली मिस्त्री के अंदर उन्होंने काम किया, अब उससे भी वो काम आता है। अब वो तार लगाना, बल्ब लगाना, समझ गए सब काम देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, साथ में खड़े होकर सीखते हैं। समझ गए? अभी तक जितना भी बताया ये सब छह जो बताया मैंने, ये सब था ऑन द जॉब ट्रेनिंग, जिसमें एम्प्लॉइज काम भी कर रहा है, ट्रेनिंग भी चल रही है। बात आती है अब ऑफ द जॉब, मतलब आपको अब कंपनी में नहीं जाना है, नौकरी पे नहीं जाना है, पहले आपको ट्रेनिंग लेनी है, ट्रेनिंग क्वालिफाई करना है। अब ट्रेनिंग क्वालिफाई करने के बाद आपको काम पे जाना है। नाम है ऑफ द जॉब. अच्छा, इसके बता दूं, ट्रेनिंग लेने पर भी आपको कुछ पैसे मिलते हैं, हालांकि सैलरी के बराबर पैसा नहीं मिलता है, पर कुछ पैसे मिलते हैं। इंडिया में एक बॉडी है, नाम है अप्रेंटाइज, है ना, एसोसिएशन। ये ये भी क्या करती है, लोगों को, नए नए लोगों को ट्रेन करती है, सिखाती है। अच्छा, इसमें क्या है, इंटर्नशिप होती है। जैसे इंटर्नशिप में क्या होता है, एक प्रोग्राम होता है जिसमें बिजनेस हाउस और टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस, जैसे मैं एग्जांपल बता दूं, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी जैसे IITs, IIT Bombay, IIT Delhi या आईआईटी वाराणसी, ये क्या करते हैं, बिजनेस वालों के साथ कोलैबोरेट कर जाते हैं। इन दोनों के बीच में, जैसे टाटा फर्म हो गई, टाटा मोटर्स हो गई और आईआईटी बॉम्बे हो गए। अब टाटा मोटर्स को इंजन डेवलप करनी है, टाटा मोटर्स को कोई नए पार्ट्स डेवलप करने हैं, तो इन आईआईटी वालों के साथ मिलकर काम करते हैं। इसमें क्या होता है, इंटर्नशिप ट्रेनिंग होती है, इसमें थ्योरी मतलब पढ़ाई भी हो रही है और प्रैक्टिकल भी कर रहे हैं, ठीक है। थ्योरी के इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कराई जाती है। कौन देता है? मैंने कहा इनको रियल फैक्ट्री में ले जाया जाता है, रियल लाइफ सिचुएशन में किताब पढ़ाई जाती है एक जगह, मतलब यूनिवर्सिटीज में, पर अब किताब पढ़ाने से कुछ नहीं होगा, उस किताब को एक्चुअल अप्लाई भी तो करना है, तो उनको जाना पड़ता है रियल फैक्ट्रीज में। समझ गए? तो ये मेथड ज्यादा फायदेमंद होता है जहां डॉक्टर्स की ट्रेनिंग हो रही है। अब सोचिए सिर्फ डॉक्टर को किताब में पढ़ा दिया जाए कि ऐसे ऑपरेशन करते हैं, ऐसे किडनी निकालते हैं, ऐसे ऑपरेशन करते हैं, और फिर रियल आदमी पे असली में दे दें करने के लिए, वो तो आदमी मर ही जाएगा।
डॉक्टर तो उसको मार ही डालेगा, क्योंकि उसको फिर डेड बॉडीज पे ट्रेनिंग कराते हैं। हाँ सही कह रहा हूं। इवन कई सारे एनिमल्स पे भी एक्सपेरिमेंट उनको कराते हैं ताकि उनका हाथ रम जाए, प्रैक्टिस हो जाए। फिर सीनियर डॉक्टर्स के अंडर में उनको कई साल भेजते हैं, कई बार भेजते हैं, कई साल तक भेजते हैं, उसके बाद उसके बाद वो करता है। समझ गए? तो किताबों में पढ़ने से कुछ नहीं होगा, समझ गए ना? अकाउंटेंट्स में सीए बनने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? एक चार्टर्ड अकाउंटेंट के अंडर में आपको ये इंटर्नशिप ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। वो ढाई साल तक तुम्हें घिसेगा, पर ढाई साल बाद तुम खुद सोना बन जाओगे। समझ गए? आता है वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग। ये कैसा ट्रेनिंग होता है? ये बहुत कॉमन, सबसे कॉमन ट्रेनिंग है ऑफ द जॉब में। कंपनी क्या करती है, जब कंपनी के पास बड़े बड़े महंगे महंगे इक्विपमेंट्स होते हैं, डिवाइसेस होते हैं, तो कंपनी इसका एक डमी या इसका एक मॉडल रखती है एक बड़े से कंपनी जैसे माहौल में। मतलब माहौल फैक्ट्री जैसा दिखेगा पर सब कुछ डमी होंगे। डमी में समझते हो क्या होता है ना, रियल मॉडल्स के जैसा दिखने वाला मॉडल होगा, हो सकता है फोम का हो, गत्ते का हो, पर उस जैसा होगा। वर्कर्स को यहां ट्रेनिंग मिलती है, ठीक है। एक तरह का एक तरह का आउटर बिल्डिंग है, एक रूम टाइप का स्ट्रक्चर है जो कंपनी जैसा दिखता है, फैक्ट्री जैसा दिखता है। इसमें एक, एक स्पेशल इंस्ट्रक्टर होते हैं जो उनको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देते हैं। अक्सर इसलिए कराते हैं ताकि वो रियल इक्विपमेंट्स को ब्रेक ना करें, नुकसान ना पहुंचाएं, पहले बाहर उसके डमी पे काम करके देख लें। एक तरीका और है ऑफ द जॉब में केस स्टडी देना। इसमें एम्प्लॉइज को कुछ प्रॉब्लम्स दी जाती है, उनको कुछ केस दे दिए जाते हैं और उनको कहा जाता है कि आप इस केस का सोल्यूशन बताइए। उनको कोई कोई एरिया ऑफ डाउट दे दिया जाएगा, कुछ काम सौंप दिया जाएगा और उनको कहा जाएगा कि इसको डिस्कस करिए, इसको एनालाइज करिए और इसका सोल्यूशन दीजिए। रोल प्ले तो बहुत आसान है, इसमें एम्प्लॉइज को एक सर्टन टास्क, एक सर्टन रोल के रूप में प्ले करना होता है। अब एक एम्प्लॉय कई सारे काम कर सकता है। जैसे एक एम्प्लॉय को कहा जाए कि आप रोल प्ले करिए लेबर ऑफिसर का, आप लेबर ऑफिसर बनिए, और फिर दूसरे को कहेंगे कि आप अब इसके साथ नेगोशिएट करिए। सोचिए आपकी कंपनी में एक लेबर ऑफिसर आया है, आप कैसे उनके साथ बातचीत करेंगे। एक तो एक को बनाया बातचीत करने वाला ऑफिसर, मतलब आपकी कंपनी का, और एक को बाहरी व्यक्ति बना दिया लेबर ऑफिसर। देखो उनका मजा, सीखने का बहुत अच्छा तरीका है ना। फिर है लेक्चर्स, सेमिनार्स और कॉन्फ्रेंसेस, ये भी एक अच्छे तरीके हैं। कई बार जो सीनियर पोस्ट के लोग होते हैं उनको ये ये कराते रहते हैं। कंपनी उनके लिए नए लेक्चर्स, नए प्रोग्राम्स रखती है। अक्सर लेक्चर प्रोग्राम देने के लिए किसी बड़े इंस्टीट्यूट से, किसी यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर्स, लॉयर्स या हाई पोस्ट के लोगों को इन्वाइट किया जाता है, क्योंकि भाषण तो वही ज्यादा देते हैं, है कि नहीं है? तो वो लोगों को बुलाया जाता है, वो आकर के अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर करते हैं।
आइए एक और ट्रेनिंग है, सेंसिटिविटी ट्रेनिंग। जैसा नाम है, ये ट्रेनिंग शुरू हुई थी यूएस में, नेशनल ट्रेनिंग लेबोरेटरीज बनाई थी। इनका मेन मकसद है ह्यूमन रिलेशन को प्रमोट करना। ध्यान दीजिएगा, इसका एक स्पेशल नाम से जाना जाता है टी ग्रुप ट्रेनिंग। क्या? T group training. इसमें खास बात क्या है, इसमें छोटे-छोटे ग्रुप बनाए जाते हैं और ट्रेनीज को क्लोज कॉन्टेक्ट में रखा जाता है, ठीक है, interact closely without any formal agenda. मतलब ट्रेनीज को कोई एक स्पेशल काम नहीं सौंपा गया है। क्या मकसद है? ताकि वो आपस में इंटरेक्ट करें, आपस में बात करें, सेल्फ अवेयर हो, एक दूसरे के बारे में जानें, एक दूसरे को फील कर पाए, महसूस कर पाए और सेंसिटाइज हो पाए। ये है इसका तरीका। एकदम out of the box training है सेंसिटिव ट्रेनिंग। आप सिर्फ रहिए साथ में, जैसे बिग बॉस में कर रहे होते हैं। आपने देखा होगा ना, सारे सेलिब्रिटीज को एक जगह छोड़ दिया जाता है, अब आपस में खाओ पियो, कोई कंडीशन दे दी जाती है और लड़ो बैठ करके उसमें। ऐसी ट्रेनिंग होती है सेंसिटिव। आपको तब पता चल जाएगा कि कौन कैसा व्यक्ति है, काम के लायक है कि नहीं है, है ना। कोई ना कोई विनर बनता है कि नहीं बिग बॉस में। चलिए, bye, thank you, take care.